जैव भूगोल में कल हम भौगोलिक पृथक्करण के बारे में अध्ययन कर रहे थे। उसी वीडियो की कंटिन्यूटी बनाते हुए आज भी हम जियोग्राफिकल आइसोलेशन के बारे में अध्ययन करेंगे। भौगोलिक पृथक्करण का सबसे अधिक प्रभाव प्लीस्टोसीन हिमयुग के समय हुआ। माल्टा, साइप्रस और जिब्राल्टर जैसे छोटे द्वीपों में मैमथ, हाथी और दरियाई घोड़ों के जीव, जीवावशेष मिले हैं। इतने छोटे द्वीपों में इन बड़े जंतुओं की उत्पत्ति होना अथवा विकसित होना असंभव है। इसलिए अनुमान लगाया जाता है कि हिमयुग के समय इन जंतुओं का आवागमन इन क्षेत्रों में हुआ। जल स्तर 600 फीट से भी कम हो गया था। इस विशाल और लंबे समय के हिमयुग के समय उत्तरी क्षेत्रों से इन जंतुओं का विसरण दक्षिणी भागों की ओर हुआ होगा। संभवतः ये जंतु टिरहोनियन थल सेतु द्वारा उत्तरी अफ्रीका से दक्षिणी यूरोप की ओर गए और हिमयुग के समय इन्हीं मार्गों से वापस लौटने के समय समाप्त हो गए। भूमध्य सागर में स्थित तेहरियन थल सेतु की कल्पना करना वर्तमान में असंभव लगता है। ये सागर 4000 से 12000 फीट गहरा है, परंतु प्लायोसीन और प्लिस्टोसीन युगों में तेहरीनियन उच्च भूमि अवश्य उत्पन्न हुई थी, जिसमें अल्जीरिया, सिसली, माल्टा और इटली के भूस्थलों को एक दूसरे से जोड़ दिया था। सुकर्ट ने इस संदर्भ में तीन थल सेतुओं की कल्पना की है, जो उत्तरी अफ्रीका और दक्षिणी यूरोप को जोड़ते थे। पहला थल सेतु मोरक्को से जिब्राल्टर द्वीप होता हुआ स्पेन के दक्षिणी भाग को मिलाता था। इसे गैलेसिया थल सेतु कहा गया है।
दूसरा, अल्जीरिया से सिसली होता हुआ इटली तक थल मार्ग था, जिसे कार्सिका थल सेतु कहा गया है। तीसरा, मिस्र से साइप्रस होता हुआ टर्की के दक्षिणी तट तक था, जिसे वेलासिया थल सेतु कहा गया है। तो गैलेसिया थल सेतु, कार्सिका थल सेतु और वेलासिया थल सेतु। इन थल सेतुओं के नष्ट हो जाने के कारण दक्षिणी यूरोप और उत्तरी अमेरिका के जंतुओं में आइसोलेशन हो गया, पृथक्करण हो गया। अफ्रीका के जीव जंतु जैसे जिराफ, जेब्रा, शेर, दरियाई घोड़े, गेंडे, हाथी आदि जंतु यूरोप में नहीं पाए जाते हैं और यूरोप के जंतु हिरण और सुअर दक्षिणी अफ्रीका के भागों में नहीं मिलते हैं। पृथक्करण का एक स्पष्ट प्रमाण एजोर्स और कैनारी द्वीपों में भी दिखाई देता है। ये द्वीप अफ्रीका महाद्वीप के पश्चिमी तट पर 400 से 1500 किलोमीटर दूर अटलांटिक महासागर में स्थित हैं। इन द्वीपों में स्तनधारी पशु नहीं पाए जाते, परंतु ताजे जल की मछलियाँ और रेंगने वाले जंतु अधिक संख्या में पाए जाते हैं। इससे स्पष्ट होता है कि इन द्वीपों का पृथक्करण पेलियोजोइक युग के अंत में ही हो गया था। सुकर्ट ने इस संदर्भ में आर्क एटलांटिस नामक थल सेतु की कल्पना की है। संभवतः उस समय दक्षिणी यूरोप से कनारी द्वीप होता हुआ एक थल सेतु दक्षिणी अमेरिका और अफ्रीका के पश्चिमी तट तक विद्यमान था। मध्य एशिया में बैकाल और बालकस झीलों में सील मछली का पाया जाना भी भौगोलिक पृथक्करण का परिणाम है। ये ठंडे समुद्रों में रहते हैं, ताजे पानी की झीलों में इनकी उपस्थिति आश्चर्यजनक है। ये अनुमान लगाया जाता है कि पेंजिया महाद्वीप के विघटन के समय ये जंतु इसी क्षेत्र में पृथक्करण के परिणाम स्वरूप रह गए, जिनकी उत्पत्ति आज भी जारी है। ये था अपना जियोग्राफिकल आइसोलेशन। अब है role of isolation in evolution, पार्थक्य की विकास में भूमिका।
रेंस, मायर, सिम्पसन तथा लैक ने पार्थक्य के महत्व को स्पष्ट किया है। ये विस्थापित जाति उद्भवन के साथ साथ समस्थानिक जाति उद्भवन में भी सहायक होता है। विस्थापित जाति उद्भवन मतलब विभिन्न प्रदेशों में स्थित जातियों का विकास। समस्थानिक जाति उद्भवन मतलब एक ही क्षेत्र में स्थित जाति का विकास। विस्थापित जातियों का उद्भवन भौगोलिक व जननीय पार्थक्य के कारण होता है और एक बार जननीय पार्थक्य सुस्थापित होने के बाद प्रत्येक समष्टि अपने विकास पथ की ओर अग्रसर होती है और समस्थानिक जातियों का निर्माण करती है। चाहे ये उसी प्रदेश में रहें या विभिन्न आवासों में प्रवसन कर जाएँ, सदैव ही एक दूसरे से भिन्न रहती हैं। अतः पृथक्करण जैविक विकास का एक महत्वपूर्ण कारक है। इसके कारण जातियाँ उपजातियों में बढ़ जाती हैं तथा उनमें उत्पन्न परिवर्तन अपने पैतृक जाति के साथ आंतर्जनन न होने के कारण आपस में मिलकर अप्रभावी नहीं हो पाते हैं, अपितु उनका प्रभाव बना रहता है। फलस्वरूप पृथक्करण नई जातियों के विकास में सहायक होता है।